एपिसोड 38 की स्टार्टिंग होती है और लियांग कहता है, प्रेसिडेंट फैंग, हमें जैसे ही कुछ पता चलेगा हम आपको बताएंगे। फिर फैंग मन में कहता है, मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है, मुझे नहीं पता किस कमीने का आइडिया ये, उसके चक्कर में मेरी इतनी बदनामी हो रही है, बस पकड़ाई में मत आना, नहीं तो तुझे जानने से पहले मैं तेरे पापा को मारूंगा। इसके बाद मो अपने घर आ जाता है और मन में कहता है, मुझे इतना शांति क्यों लग रही है। फिर शन कहती है, मो तुम लैपटॉप कहाँ ले गए थे? फिर मो कहता है, कुछ नहीं मॉम, मैं बस एक बहुत बड़े बेवकूफ़ को सबक सिखा रहा था। फिर शन कहती है, क्या सच में? तुम्हारे अच्छे मूड को देख के मुझे शांति मिली। फिर मो कहता है, ऐसा क्यों मॉम? फिर शन कहती है, मुझे लगा तुम्हारे फादर फैंग इच्चा के कारण तुम उदास होंगे, और वैसे भी मुझे ऐसा लगता नहीं है कि तुम तुम्हारे डैडी के पास जाना चाहोगे। फिर मो कहता है, डैड मेरे लिए मॉम से ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, और वैसे भी उन्होंने मॉम को उदास किया है। फिर शैन मन में कहती है, मेरा बेटा कितना स्मार्ट और सेंसिबल है, क्या उसके साथ ये नाइंसाफी नहीं होगी कि वो फैंग चैन को ना दिखे। इसके बाद हमें फैंग्स हाउस दिखता है और फैंग चैन बहुत गुस्से में होता है। सारे वर्कर भी उसे देख के डरे हुए थे और फिर एक वर्कर कहता है, मास्टर बहुत गुस्से में लग रहे हैं, ऐसा लगता है कि कोई है जो उन्हें इस हद तक गुस्सा दिला सकता है। फिर ऋषि वहां आता है और कहता है, क्या हुआ? फिर वर्कर कहता है, यंग मास्टर आप वापस आ गए। वो मास्टर के असिस्टेंट लियांग ने हमें बताया कि किसी ने कंपनी के सारे कंप्यूटर को हैक कर लिया है। फिर ऋषि कहता है, क्या आज? फिर वर्कर कहता है, जी हाँ, पता नहीं किसने उनके साथ इतना खतरनाक मजाक किया है। यंग मास्टर प्लीज अपने फादर को शांत करिए। फिर ऋषि कहता है, ठीक है मैं ट्राई करता हूँ। दरअसल वो ऋषि है जिसका ये सारा आइडिया था और फैंगी चैन खुद को पीटना चाहता है। फिर ऋषि मन में कहता है, ये हैकिंग वाली बात सुनी सुनी क्यों लग रही है? फिर फ्रैंक कहता है, ऋषि तुम आज जल्दी आ गए। फिर ऋषि कहता है, हाँ डैड, क्या आप उदास हो? मैंने लोगों से सुना है किसी ने अभी कंपनी के सारे कंप्यूटर को हैक कर लिया है। फिर फ्रैंक कहता है, तुम्हें उस बात की चिंता करने की जरूरत नहीं है, आज नहीं तो कल मैं उसे पकड़ लूंगा। उसकी हिम्मत कैसे हुई मेरे साथ ऐसा मजाक करने की? फिर ऋषि मन में कहता है, वो इंसान मुंह तो नहीं है ना, वो और मेरे डैड एक दूसरे को नहीं जानते हैं, लगता है मैं कुछ ज्यादा सोच रहा हूँ। फिर फ्रैंक कहता है, ऋषि मैं तुमसे कुछ पूछना चाहता हूँ। फिर ऋषि कहता है, हाँ बोलिए डैड। फिर फ्रैंक कहता है, मेरा एक दोस्त है <clears throat> वो मैं नहीं, मतलब उसे एक लड़की पसंद है, पर उस औरत ने उसे धोखा दिया, यहाँ तक कि उसका एक बेटा भी है। तो बताओ क्या मेरे दोस्त को उसे माफ कर देना चाहिए? फिर ऋषि कहता है, तो फिर आपको वो लेडी अभी भी पसंद है डैड? फिर फ्रैंक कहता है, बिल्कुल नहीं तो मैं इतना परेशान क्यों होता। एक मिनट ऋषि, मैं मेरी बात नहीं कर रहा हूँ, मेरे दोस्त की बात कर रहा हूँ। फिर ऋषि कहता है, तो फिर डैड आपके फ्रेंड को उदास नहीं रहना चाहिए, जबकि जाके डायरेक्टली बात करना चाहिए, हो सकता है कि ये एक गलतफहमी हो। फिर फ्रैंक कहता है, ये एक गलतफहमी नहीं हो सकती, मेरा दोस्त उस औरत को बेशर्मों की तरह जाके वापस नहीं ढूंढ सकता। फिर ऋषि कहता है, डैड ऐसी एक्टिंग मत करो, नहीं तो कोई और उन्हें जमा लेगा और फिर बाद में आपको पछतावा होगा। फिर फ्रैंक कहता है, पछतावा? मुझे कभी पछतावा नहीं होगा। वीडियो एंड करने से पहले एक इन्फॉर्मेशन, कल face reveal plus Q and A video छह बजे आ रही है, तो संभाल लेना। और इसी के साथ हमारा यह एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। comment बताइए आपको यह एपिसोड कैसा लगा और लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। अगला एपिसोड बहुत जल्द आएगा।